Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. स्वास्थ्य कार्यकर्ता भर्ती 2024 का एक और न्यू रिक्रूटमेंट notification रिलीज किया गया है। ये यूपी से वैकेंसीज आई हुई हैं एंड इसमें ANM कैंडिडेट एलिजिबल है, जिन्होंने ANM किया हुआ है वो यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। क्योंकि जब भी वैकेंसीज आती हैं हेल्थ डिपार्टमेंट में तब ANM जो कैंडिडेट है उनके काफ़ी कमेंट आते हैं कि ANM एलिजिबल है या नहीं। और मोस्टली देखा गया है जो नर्सिंग वगैरह की जो वैकेंसीज होती हैं वहाँ पर BSc nursing, post basic nursing या जीएनएम कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं। ANM के लिए वहाँ पर एलिजिबिलिटी नहीं होती है, कम चांस होते हैं, बहुत कम जगह पर इस तरह से रहता है कि वहाँ ANM कैंडिडेट एलिजिबल हो। सो, यहाँ पर ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता की जो भर्ती notification आई हुई है इसमें ANM कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। स्पेशली ANM कैंडिडेट के लिए ये वीडियो प्रोवाइड कर रही हूँ, अपलोड कर रही हूँ, क्योंकि आप सभी के बहुत से कमेंट रहते हैं ANM एलिजिबल है या नहीं। तो ANM के लिए और वैकेंसी आप देख रहे हैं 5272 टोटल वैकेंसीज हैं। वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, ANM एलिजिबल रहेंगे और इसके जो एप्लीकेशन है वो 28 तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं। अभी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, 28 से स्टार्ट हो जाएंगे रजिस्ट्रेशन। सो आप सभी तैयार रहिए, जो भी ANM कैंडिडेट हैं, ANM किया हुआ है वो सभी यहाँ पर रेडी रहिएगा। एंड यहाँ ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता भर्ती notification हम डिटेल में देखेंगे, फुल इंफॉर्मेशन देखेंगे, कौन एलिजिबल रहेगा, क्या इसमें मेल फीमेल सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्या ओनली फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ओनली मेल कैंडिडेट, क्योंकि आप सभी के जो क्वेश्चन रहते हैं वो इसमें क्लियर हो जाएंगे। ओके, सो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो video में बने रहिएगा और कंप्लीट देखने के बाद अगर आपको लगता है कि ये जानकारी या ये वैकेंसी अपडेट आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अदर किसी वैकेंसी अपडेट अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए इसका notification देखेंगे। सो, यहाँ पर आप ये notification देख रहे हैं और यहाँ आप क्लियरली देख सकते हैं कि कौन इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओनली फीमेल कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई करेंगी, मेल कैंडिडेट यहाँ अप्लाई नहीं करेंगे। अप्लाई करने के लिए जो लिंक है वो आपकी 28 अक्टूबर 2024 से एक्टिव हो जाएगी। लास्ट डेट आपकी 27 नवंबर 2024 रहेगी। 27 नवंबर 2024 तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे, 28 अक्टूबर से लेकर के। एंड जो करेक्शन विंडो ओपन रहेगी, शुल्क समायोजन जो रहेगा ये आपका 4 दिसंबर 2024 रहेगा। लास्ट डेट यहाँ पर 4 दिसंबर 2024 रहेगी। अब इसमें अप्लाई कौन कर सकता है, तो पहले टोटल वैकेंसी देख लीजिए। स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला के लिए 4892 पद हैं, सामान्य चयन होगा और 380 पद विशेष चयन होगा, सहित कुल अगर पोस्ट देखें तो 5272 हैं। और ये महिला कार्यकर्ता जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला, इनकी मुख्य परीक्षा के लिए यहाँ पर एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं।
अब यहाँ पर ANM कैंडिडेट तो एलिजिबल हैं ही, साथ में कैंडिडेट की शॉर्ट लिस्टिंग उनके जो भी पीईटी जो एग्जामिनेशन होता है, प्री एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, वो अगर आपने दिया होगा 2023 का, तो उसके स्कोर के बेस पर यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। पीईटी 2023 में सम्मिलित हुए एवं उन्हें आयोग द्वारा स्कोर कार्ड जारी किया गया है। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2023 में एब्सोल्यूट स्कोर या नॉर्मलाइज स्कोर में शून्य उससे कम नकारात्मक अंक प्राप्त करने वाले कैंडिडेट को मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर पीईटी के बेस पर यहाँ पर आपकी शॉर्टलिस्टिंग की जा रही है। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए upsssc की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के 28 अक्टूबर से आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। आवेदन की प्रक्रिया वैसे इसमें notification में आपको स्टेप बाय स्टेप बताया गया है किस तरह से आपको अप्लाई करना होगा। तो सबसे पहले आवेदन की प्रक्रिया में आप देखिए, पहले तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर जो रहेगा लॉगिन करना होगा। तो इसमें जो कैंडिडेट हैं वो पीईटी जो आपने 2023 पीईटी के रजिस्ट्रेशन नंबर के प्रमाणीकरण के लिए दो ऑप्शन आपके सामने होंगे। एक तो थ्रू पर्सनल डिटेल, जिसमें आप अपनी पर्सनल डिटेल को फिल करके लॉगिन कर सकते हैं। सेकंड इसमें रहेगी ओटीपी के माध्यम से। इसमें 2023 के रजिस्ट्रेशन नंबर के सापेक्ष रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या ईमेल पर आपका एटी ओटीपी के माध्यम से आप यहां पर लॉगिन कर सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया, तो यहाँ पर आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो लॉगिन के बाद आपने जो पीईटी 2023 में जो भी आपकी डिटेल फिल की थी वो आपको शो होने लगेगी, ठीक है। एंड यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आगे की प्रोसेस बताई गई है किस तरह से आपको आगे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, क्या करना होगा, तो वो आप यहाँ पर एक बार देख लेंगे अप्लाई करने से पहले। एप्लीकेशन फ़ीस देखेंगे तो यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस अनारक्षित कैंडिडेट के लिए, सभी के लिए, किसी भी कैटेगरी के हो सभी के लिए यहाँ पर 25 25 दी गई है। एंड यहाँ अभ्यर्थी से आवेदन के स्तर पर ऑनलाइन आवेदन पत्र हेतु मात्र ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क ही लिया जाएगा, ठीक है, पच्चीस रुपए, जिसका श्रेणीवार विवरण यहाँ दिया गया है। तो ये सिर्फ ऑनलाइन प्रक्रिया का शुल्क है। मुख्य परीक्षा हेतु जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे उनको मुख्य परीक्षा के लिए अलग से शुल्क दे होगा, जिसका भुगतान मुख्य परीक्षा हेतु प्रवेश पत्र डाउनलोड करने से पूर्व किया जाना होगा, ठीक है। तो ये आपका फाइनल यहाँ पर फीस नहीं है, ये तो सिर्फ आपका अभी अप्लाई करने के लिए है। फिर आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होगी, शॉर्ट लिस्टिंग के बाद जो कैंडिडेट मेंस एग्जामिनेशन के लिए शॉर्ट लिस्ट होंगे उनको मेंस एग्जामिनेशन का जो प्रवेश पत्र होगा, जो एडमिट कार्ड होगा, उसको डाउनलोड करने के पहले आपको फीस पे करनी होगी। उसके बाद आप यहाँ पर जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकेंगे, ओके। अब आवेदन की प्रक्रिया वगैरह आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह और कैटेगरी के हिसाब से डिटेल देख लेंगे। सैलरी की अगर हम बात करें तो देखिए, स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला सामान्य चयन के लिए इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ सैलरी आपकी रहेगी। कैटेगरीज वाइज आप यहाँ देख रहे हैं, स्थायी व अस्थायी दोनों तरह से यहाँ पर दी गई है। एंड जो परिवार कल्याण में रहेगा वो भी सेम सैलरी यहाँ पर रहेगी।
ठीक है, क्षैतिज आरक्षण वगैरह डिटेल यहाँ पर दिया गया है, कहाँ पर कितनी वैकेंसीज हैं। अर्हता में आप देख पाएंगे यहाँ पर अभ्यर्थी ने माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा या उसके समकक्ष सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण की हो। साथ में यहाँ पर फिर ANM छः वर्ष या दो वर्ष का अभ्यर्थी ने भारतीय परिचर्या परिषद से एक वर्ष एक वर्ष छः माह या दो वर्ष, एक वर्ष छः माह या फिर दो वर्ष का जो ANM प्रशिक्षण है वो अगर आपने किया हुआ है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर आपका लखनऊ में पंजीकृत भी होना जरूरी है नर्सेज एंड मिडवाइफ काउंसिल में। एज कितनी होनी चाहिए, तो एज आपकी 18 से 40 वर्ष की एज यहाँ पर रखी गई है। 18 से 40 के बीच आपकी एज होनी चाहिए तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो रिजर्व कैंडिडेट होंगे उनको तो रिलैक्सेशन मिल ही जाएगा, जैसे अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जो गवर्नमेंट के द्वारा एज में रिलैक्सेशन दिया जाता है, सेम वही आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल जाएगा। सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन दिया गया है, तो रिटन एग्जामिनेशन में आप देखेंगे यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन होगा। और एक यहाँ पर आप ये और देख लीजिए कि जो रिलैक्सेशन है, जो रिजर्वेशन है वो यूपी स्टेट के कैंडिडेट के लिए होगा, अदर स्टेट के कैंडिडेट को ये आरक्षण नहीं होगा। वो जनरल कैटेगरी में की तरह जो भी रूल्स रहेंगे वो आपको फॉलो करने होंगे और आप एक जनरल कैंडिडेट माने जाएंगे अगर आप यूपी स्टेट के मूल निवासी नहीं हैं। एग्जाम देखिए, परीक्षा का आयोजन, तो यहाँ पर आप देखेंगे विषय ज्ञान होगा जो भी ANM नर्सिंग से रिलेटेड रहेगा, ट्वेल्थ साइंस से रिलेटेड रहेगा, उसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के रहेंगे। दो घंटे का टाइमिंग इसमें आपको दिया जाएगा। एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चंस रहेंगे, वन फोर्थ मार्क माइनस किया जाएगा अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहेगी। अब यहाँ पर आपका सिलेबस भी दिया गया है, तो सिलेबस पे मैं अलग से वीडियो बना दूंगी, अगर आप चाहें तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे तो उसमें आपको ये सारा सब कुछ मिल जाएगा। ओके, सो जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए ये वैकेंसी है। ANM अगर आपने किया है तो आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है, सैलरी अच्छी है। अगर आप एलिजिबल हों, इंटरेस्टेड हों तो 28 अक्टूबर से एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं। एक्टिव रहिएगा, अपडेट रहिएगा upsssc की वेबसाइट पर। ये वैकेंसी अपडेट अच्छा लगा हो लाइक एंड शेयर कीजिएगा एंड अपकमिंग वैकेंसीज, जॉब प्रोफाइल, कोर्सेज से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you.